तो भाई अगर आपने एबल्टन जैसे सॉफ्टवेयर पे काम करना है, जहां अगर आपने क्यूबेस जैसे सॉफ्टवेयर पे काम करना है, म्यूज़िक के रिलेटेड अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्टवेयर पे काम करना है, ये वीडियो स्पेशली मैं आपके लिए बना रहा हूँ, तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप आउट मत करना। स्टार्ट करते हैं वीडियो, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इतना बता देना चाहता हूँ कि आज हम बात करेंगे अगर आपका बजट 90,000 से लेकर 2 लाख है, इस प्राइस रेंज की बात करेंगे। प्लस मैं आपको ये भी कहना चाहता हूँ अगर आपका बजट 90,000 से कम है, मैंने पहले ही यार उसकी वीडियो की हुई है, मेरे चैनल पर आपको देखने को मिल जाएगी, उसको चेकआउट कर लेना। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले यार मेरा इंट्रो इतना तो बनता। तो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Robin Aujla, welcome to the Aujla the unboxing. आपका बहुत बहुत स्वागत है यार मेरे चैनल पे। अगर चैनल पे नया चैनल को तो सब्सक्राइब, वीडियो को कर दो लाइक एंड Instagram पे करो फॉलो, लिंक वगैरह यार आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो वो भी स्टार्ट करते हैं। अगर आपका बजट 90,000 से लेके 1,10,000 हो जाता है, इस प्राइस रेंज की बात कर लेते हैं। तो यार अगर आपका बजट 90,000 से लेके 1,10,000 तक का हो जाता है, इस प्राइस रेंज में मैंने रखे हैं तीन laptop. ये तीनों laptop आपको बहुत पसंद आने वाले हैं। प्लस भाई अगर आपने एबल्टन सॉफ्टवेयर पे काम करना है, उसके बाद भी अगर आपने क्यूबेस सॉफ्टवेयर पे काम करना है, आपके लिए भी ये laptop परफेक्ट डील हो सकते हैं, because आपको स्पेसिफिकेशन पूरे लोडेड मिल जाते हैं। बस मैं आपको इतना कहना चाहता हूँ, जिसमें आपको 8 GB RAM मिलेगी ना, उसको अपग्रेड कर लेना, 16 GB तक मिनिमम रख लेना अगर आप चाहते हो कि आपका सॉफ्टवेयर बहुत ज़्यादा स्मूथ चले और कुछ भी आपको नहीं कराने की जरूरत, बहुत लोडेड मिलने वाले। अभी स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं नंबर 3 की। नंबर 3 पर यार मैंने रखा है Asus ROG Strix को। अगर इस laptop की बात करूं, आपको 16 GB RAM देखने को मिल जाएगी, 4 GB graphic card मिल जाएगा, आपको SSD देखने को मिलेगी, आपको 512 GB SSD मिल जाएगी। अगर आपने 1 TB की ओर जाना है आपको वो भी मिल जाएगी। डिस्प्ले क्वालिटी बहुत तगड़ी होने वाली है, आपको 144 रिफ्रेश रेट के साथ डिस्प्ले मिल जाएगी, प्लस एक स्टाइलिश डिज़ाइन भी आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपने कहीं भी लेकर जाना है तो आपको सूट करने वाला ये laptop, आप इसकी ओर जा सकते हो। अगर आप म्यूजिक के रिलेटेड कोई भी काम करना चाहते हो या अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्टवेयर पे मिक्सिंग मास्टरिंग करनी है, आप इजीली नॉर्मली कर सकोगे। अभी बात करते हैं इसके मेन स्पेसिफिकेशन की। तो यार डिस्प्ले की बातों को 15.6 इंच फुल HD plus display मिल जाती है, जो कि IPS level display, जो कि 144 रिफ्रेश रेट के साथ आती है। प्रोसेसर की बातों की इसमें आपको i5 भी मिल जाएगा, i7 भी मिल जाएगा। स्टोरेज की बातों को 8 GB RAM भी मिल जाएगी, आपको 16 GB RAM भी मिल जाएगी, ठीक है। ग्राफिक कार्ड की बात करूँ आपको 4 GB graphic card मिल जाएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम की बातों में विंडोज 10 मिल जाती है। बैटरी की बातों को 7 to 8 hours का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बात करूँ 85,000 से स्टार्ट हो जाता है, 95,000 के बजट में। जो ये स्पेसिफिकेशन मैं आपको बता रहा हूँ ना, i7 मिल जाएगा, 16 GB RAM मिल जाएगी, ये वाले स्पेसिफिकेशन आपको 95,000 के बजट में नॉर्मली ईजिली मिल जाएंगे। मैंने लिंक प्रोवाइड किया, अगर आपने चेकआउट करना है आप चेकआउट भी कर सकते हो। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया Asus ROG Strix के भी। अभी आगे बात करते हैं नंबर 2 की। नंबर 2 पर यार मैंने रखा है Asus ROG Zephyrus G14 को। तो यार सबसे ज़्यादा पसंद किए जाने वाला एंड सबसे ज़्यादा अच्छा, मतलब इसकी लुक वगैरह बहुत ज़्यादा सही है। आपको बैक साइड में LED lighting मिल जाती है जो कि आप कस्टमाइज कर सकते हो। भाई अगर आप एज अ DJ भी काम करते हो ना, तब भी आपको बहुत सूट करने वाला ये laptop, ठीक है। आप उस बैक लाइट मतलब बैक साइड को आप कस्टमाइज कर सकते हो। अगर आप एज अ DJ काम करोगे, रात को किसी डिस्को क्लब में जाओगे अपने laptop को भी साथ में लेकर जाओगे, अपना काम करना चाहते हो, तो भाई ये laptop भी आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है। प्लस गेमिंग लाइव स्ट्रीम के लिए तो यार बहुत ज़्यादा सही है, ठीक है। उसके बाद अगर आप स्टूडेंट हो, अगर आप पढ़ते हो या पढ़ाते हो, आपके लिए भी बेस्ट डील हो सकता है because इसके स्पेसिफिकेशन बहुत लोडेड मिल जाते हैं। ये 90,000 से स्टार्ट हो जाता है, इसका बजट यार 1 लाख 1.5 लाख के बजट तक भी इसका बजट चल जाता है। तो आप देख लेना इसके स्पेसिफिकेशन, जो आपको स्पेसिफिकेशन चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप जा सकते हो। अभी बात करते हैं इसके मेन स्पेसिफिकेशन की। तो यार डिस्प्ले की बातों को 14 inch full HD plus display मिल जाती है, जो कि IPS anti glare display है, जो कि 120 रिफ्रेश रेट के साथ आती है। प्रोसेसर की बातों इसमें आपको Ryzen 5 भी मिल जाएगा, आपको Ryzen 7 भी मिल जाएगा। स्टोरेज की बातों को 8 GB भी मिल जाएगी, 16 GB RAM भी मिल जाएगी, एक्सपेंडेबल आप कर सकते हो। प्लस आपको 1 TB SSD देखने को मिल जाएगी। इसमें ग्राफिक कार्ड की बातों को RTX भी मिल जाएगा, GTX भी मिल जाएगा, जिसका जैसा पे करोगे, जितना पे करोगे उसके अकॉर्डिंग स्पेसिफिकेशन मिलते जाएंगे। ऑपरेटिंग सिस्टम की बातों को Windows 10 मिल जाती है। बैटरी लाइफ की बात करूँ आपको 10 आवर्स का बैटरी लाइफ प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बात करूँ 90,000 से स्टार्ट हो जाता है, इसका प्राइस आपको 1,50,000 के बजट तक भी देखने को मिल जाता है। तो भाई मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया Asus ROG Zephyrus G14 के। तो मैंने आपको ये भी बता दिया भाई अगर आप एज आ DJ काम करते हो आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है। एक बार आप चेकआउट कर लेना, मैं आपको रिकमेंड करना चाहता हूँ, आपके लिए बहुत बेस्ट डील हो सकती है। अभी आगे बात करते हैं नंबर 1 की। नंबर 1 पर यार मैंने रखा है Acer Concept D को। अगर इस laptop की बात करूँ ये फुली वाइट कलर में देखने को मिलता है। इसकी डिस्प्ले बहुत सही है, आपको 4K ultra HD display देखने को मिल जाती है। स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग भी बहुत तगड़ा है, ठीक है। वैसे ही मैं आपको कहना चाहता हूँ आपको 8 GB RAM भी मिल जाएगा, 16 GB RAM भी मिल जाएगा। इसके मॉडल वगैरह बहुत आते हैं, मैंने लिंक प्रोवाइड किया हुआ, आप चेकआउट कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। अभी बात करते हैं इसके मेन स्पेसिफिकेशन की, थोड़ी सी डीपली बात करते हैं यार। तो यार डिस्प्ले की बातों को 15.6 इंच 4K ultra HD display मिल जाती है। प्रोसेसर की बातों को i5 8th generation के साथ मिलता है। स्टोरेज की बातों को 8 GB RAM मिल जाती है, एक्सपेंडेबल आप कर सकते हो। प्लस आपको 512 GB SSD देखने को मिल जाती है। ग्राफिक कार्ड की बात करूँ आपको AMD Radeon RX Vega 4 GB मिल जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बातों को Windows 10 मिल जाती है। बैटरी की बातों को 7 आवर्स का बैटरी लाइफ मिल जाता है। प्राइस की बात करूँ 85,000 से स्टार्ट हो जाता है एंड इसका प्राइस 95,000 के बजट में मिलेगा। ये स्पेसिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको Acer Concept D के भी बता दिए। ये laptop भी सच में बहुत ज़्यादा प्यारा है। अगर आपने इसके और जाना आप इसके और जा सकते हो। लेकिन जो पहले मैंने आपको दो laptop बताया ना म्यूज़िक के लिए, वो ज़्यादा मुझे सूट करते हैं because यार उनका जो डिज़ाइन है या उनके जो स्पेसिफिकेशन है आपको वो ज़्यादा तगड़े देखने को मिल जाते हैं। बट अगर आपको एक अच्छी डिस्प्ले चाहिए आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है Acer Concept D, आप इस laptop की और भी जा सकते हो। अभी आगे बात करते हैं, अगर आपका बजट यार 1,10,000 से लेके 1,30,000 तक हो जाता है, इस प्राइस रेंज की भी बात कर लेते हैं। तो अभी बात करते हैं अगर आपका बजट 1,10,000 से लेके 1,30,000 हो जाता है इस प्राइस रेंज में, भाई मैं आपको कहना चाहता हूँ आप जा सकते हो Microsoft Surface Book 3 की। और मैंने इसको इस बजट रेंज में इसीलिए रखा because सबसे पहले आपको एक स्लिम एंड स्टाइलिश डिज़ाइन मिल जाता है, 2 in 1 laptop है। अगर आपने एज अ टैब यूज़ करना है आप कर सकते हो, अगर आपने एज अ laptop use करना आप कर सकते हो। इसके स्पेसिफिकेशन बहुत तगड़े हैं। आज तक का कोई भी अगर आपने सॉफ्टवेयर जो है हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना है ना, आप इजीली नॉर्मली कर सकोगे। आपको 8 GB RAM भी मिल जाएगा, 16 GB RAM भी मिल जाएगा, 32 GB RAM भी मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद ग्राफिक कार्ड भी आपको सेम मिल जाएगा, आपको 4 GB भी मिल जाएगा, 6 GB भी मिल जाएगा, 8 GB तक भी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद स्टोरेज की बात को 1 TB भी मिल जाएगा, उसके ऊपर भी अगर आपने जाना है आप जा सकते हो। मतलब स्लिम एंड स्टाइलिश डिज़ाइन के साथ साथ आपको स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग भी पूरा लोडेड मिल जाता है। मैं आपको मेन स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ, तो अगर आपने चेकआउट करना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है लिंक मैंने, आप चेकआउट कर सकते हो। तो यार डिस्प्ले की बातों को 30.5 इंच फुल HD plus display मिल जाती है, जो कि टच डिस्प्ले। प्रोसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है। स्टोरेज की बातों को 8 GB RAM मिल जाती है, प्लस 128 GB storage. मैं आपको रिपीट कर देना चाहता हूँ, आपको i7 भी मिल जाएगा, 16 GB RAM भी मिल जाएगी, 32 GB RAM भी मिल जाएगी, 1 TB तक भी आपको SSD देखने को मिल जाएगी। ग्राफिक कार्ड वैसे ही मैंने आपको पहले बोला कि आपको 4 GB मिल जाएगा, 6 GB भी मिल जाएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूँ विंडो 10 मिल जाती है। बैटरी की बात करूँ आपको 11 आवर्स का बैटरी लाइफ प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बात करूँ ये 90,000 से स्टार्ट हो जाता है, 2 लाख के बजट तक भी इसका प्राइस चला जाता है। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया माइक्रोसॉफ्ट सरफेस बुक 3 के भी। अगर आपने यार कोई भी हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना आप इजीली नॉर्मली कर सकते हो। अभी आगे बात करते हैं, अगर आपका बजट 1.5 लाख से लेकर 2 लाख हो जाता है, इस प्राइस रेंज की बात कर लेते हैं। वो भी बात करते हैं, अगर आपका बजट 1.5 लाख से लेकर 2 लाख हो जाता है इस प्राइस रेंज में, भाई मैं तो आपको कहना चाहता हूँ कि आप जा सकते हो एप्पल मैकबुक की ओर। अगर मैं बात करूँ लैपटॉप की, अगर आपने एप्पल मैकबुक 13 की ओर जाना है आप जा सकते हो। अगर आपने भाई जाना है एप्पल मैकबुक प्रो की ओर, आप उसकी ओर भी जा सकते हो। बस मैं आपको इतना कहना चाहता हूँ कि आपने 16 GB RAM की ओर मिनिमम जाना ही जाना है, उसके नीचे आपने नहीं जाना। उसके ऊपर आप जाना चाहते हो तो आप जा सकते हो, लेकिन मिनिमम 16 GB आपको चाहिए ही चाहिए। प्लस भाई मैक की ओर से आपको सॉफ्टवेयर जो देखने को मिलता है ना मैजिक प्रो एक्स, वो बहुत ज़्यादा तगड़ा। अगर आपने मिक्सिंग करनी है, मास्टरिंग करनी है, अगर म्यूजिक के रिलेटेड कोई भी काम करना चाहते हो, वो सॉफ्टवेयर भी परचेज आपको करना ही पड़ेगा। अगर आपने मैक के लिए मतलब सॉफ्टवेयर यूज़ करना है, अगर आपने म्यूजिक के रिलेटेड मतलब अगर आपने सॉफ्टवेयर यूज़ करना है, आपके लिए बेस्ट डील हो सकती है। तो यार अभी मैंने आपको इतने laptop बता दिए, जो भी आप लेना चाहते हो म्यूजिक के रिलेटेड आप ले सकते हो। सभी जो laptop मैंने आपको बताया ना वो पूरे लोडेड मिल जाते हैं। स्पेसिफिकेशन हो गया, डिस्प्ले हो गया, डिज़ाइन हो गया, बिल्ड क्वालिटी हो गया, आपको ए क्लास मिलने वाली है। तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है ख़त्म। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, दोस्तों को बताना, दोस्तों के भी दोस्तों को बताना, उनको भी कह देना कि चैनल को कर सब्सक्राइब, वीडियो को कर दे लाइक, Instagram पे कर फॉलो, लिंक वगैरह आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, उसको चेकआउट कर लेना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नई वीडियो के साथ। Thank you.